Hello friends, welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आपको सिखाने वाले हैं कि कूलर की wiring one on off switch with one regulator के साथ में किस तरह से की जाती है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हो, ये हमारे पास एक कूलर है जिसकी हम wiring करने वाले हैं। यहाँ पर हमारे कूलर में एक ऑन ऑफ स्विच है जिसे कि हम पंप के काम में लेंगे, वाटर पंप के काम में लेंगे। एक हमारे कूलर के अंदर रेगुलेटर है जो कि मोटर को ऑन ऑफ प्लस मोटर की स्पीड कंट्रोल के काम में लिया जाएगा। हमारे कूलर के अंदर टोटल छः वायरें निकल कर आती हैं, जिनमें से आपके शुरुआती दो तार होंगे जो कि आपकी मेन इलेक्ट्रिसिटी के होंगे, जो कि लाइट की सप्लाई होगी। जैसे कि यहाँ पर मैंने इस वाले होल पर लिखा हुआ है लाइन, ये आपकी मेन इलेक्ट्रिसिटी की लीड है जिसे आप इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में प्लग इन करते हो। जो सेकंड होल से वायर निकल कर आते हैं वो हमारी मेन मोटर यानी कि एयर मोटर के हैं, जो कि बीच वाले होल से निकल कर आते हैं। और यहाँ पर दो वायर हैं हमारे पास, रेड और येलो। ये दो वायर हैं जो कि हमारी वाटर पंप मोटर के हैं। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है ताकि आपको समझने में आसानी रहे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ये हमारी मेन मोटर की वायर है जो कि हमारी मोटर से लगी हुई है, जो कि हमारी मेन एयर मोटर है। और दोस्तों ये हमारी पंप वाली वायर है। आप ये एक बार कंफर्म कर लें कि आपकी मेन मोटर की वायर कौन सी है और वाटर पंप की वायर कौन सी है, क्योंकि कई दफ़े क्या होता है कि वाटर पंप की वायर ज़रूरी नहीं है इस तीसरे होल से ही निकले, इस दूसरे वाले होल से भी निकाल देते हैं लोग। तो इसमें थोड़ा आप एक बार इसे कंफर्म कर लीजिए कि पीछे की तरफ से पंप वाली कौन सी वायर है और मोटर वाली कौन सी वायर हैं। ये आपकी मेन इलेक्ट्रिसिटी की लीड हो जाती है। अभी दोस्तों हम हमारे कूलर के मोटर के वायर कनेक्शन करेंगे, यानी कि इसकी wiring करेंगे। तो हमें सबसे पहले करना क्या है, जो हमारी एक मेन इलेक्ट्रिसिटी की लीड है इससे दो वायरें आती हैं। दो वायरें आती हैं हमारी मोटर से जो कि एयर मोटर है, और दो आती हैं वाटर पंप से। यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, आपकी दो वायरें आती हैं मेन इलेक्ट्रिसिटी लीड से। इन दोनों वायर में से कोई भी एक वायर ले लीजिए और एक वायर लीजिए आप आपकी जो एयर मोटर है उससे दो वायरें निकल कर आती हैं। इन दोनों में से कोई भी एक वायर ले लीजिए और इसे एक इस इलेक्ट्रिसिटी वाली वायर के साथ में जोड़ दीजिए। इसके बाद कोई भी एक वायर ले लीजिए आप अपनी पंप वाली वायर से। यहाँ पर पंप की दो वायरें आती हैं, इनमें से कोई भी एक वायर ले लीजिए और इन दोनों वायर्स को एक साथ जोड़ दीजिए। देखिए, एक इलेक्ट्रिसिटी की वायर लेनी है, एक मेन मोटर की वायर लेनी है, एक आपके वाटर पंप की वायर लेनी है और तीनों वायर को एक जगह ज्वाइंट कर देना है। और ज्वाइंट करने के बाद इस ज्वाइंट को आपको टेप कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपके पास में तीन वायरें बचती हैं, एक आपकी इलेक्ट्रिसिटी की लीड की, एक आपके मेन मोटर की और एक आपके वाटर पंप की। यहाँ पर ये आपका रेगुलेटर है जिससे आपकी दो वायरें निकल कर आती हैं और यहाँ पर ये आपके स्विचेज के दो टर्मिनल हैं। आपको करना क्या है, जो आपका एक इलेक्ट्रिसिटी का वायर बचा हुआ है, जो आपका रेगुलेटर है, इसके दोनों वायर्स में से किसी भी एक वायर पर इसे ज्वाइंट कर दीजिए। जैसा कि मैं इस वाले वायर के साथ में कर देता हूँ। इसे ज्वाइंट कर देने के बाद में आपके स्विच पर, जो कि आपका वाटर पंप का ऑन ऑफ स्विच है, इस पर दो टर्मिनल हैं, ये पहला पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट। किसी भी एक पॉइंट पर ये ज्वाइंट आपको लगा देना है। जैसा कि मैं इसे इस वाले ज्वाइंट पर लगा देता हूँ।
इस वाले टर्मिनल पर लगाकर बोल्ट को टाइट कर देते हैं। अभी यहाँ पर दोस्तों आपके पास में एक वायर बच गई आपकी मेन मोटर की और एक बच गई आपके वाटर पंप की। अब जो ये वाटर पंप वाली वायर है, ये आपको जो ये आपका वाटर पंप का स्विच है इसके इस खाली वाले टर्मिनल पर, इस खाली वाले पॉइंट पर लगा देनी है। अगर आप दोस्तों इस वायर को इस वाले पॉइंट पर लगाते तो ये पॉइंट खाली बचता, आप इस वाले पर लगा देते इस वायर को। तो यहाँ पर फिलहाल ये खाली है तो हम इस वाले पर लगा देते हैं और बोल्ट को लगाकर आपको टाइट कर देना है। यहाँ पर दोस्तों अब आपका एक मेन मोटर की वायर बची हुई है और यहाँ पर रेगुलेटर से आपके पास में ये ये खाली वायर बची हुई है, तो ये वायर आपको इसके साथ में ज्वाइंट कर देना है और इसको टेप कर देना है। ये हमने ज्वाइंट कर दिया, अभी इसको हम टेप से कवर कर देते हैं। ये हो जाता है दोस्तों आपका complete cooler wiring one regulator और वन ऑन ऑफ स्विच के साथ में। यहाँ पर दोस्तों देखो एक बार मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। एक वायर इलेक्ट्रिसिटी की लीड के लिए, एक आपकी मेन मोटर के लिए और एक वाटर पंप के लिए। यहाँ पर न्यूट्रल और फेस वाला कोई चक्कर नहीं है, आप कोई सा भी दो वायर इसमें से एक वायर इस्तेमाल कर सकते हो। तीनों वायर को एक जगह कर दीजिए। उसके बाद में एक रेगुलेटर की वायर लेनी है और उसे इलेक्ट्रिसिटी का जो एक वायर बच जाता है उसके साथ में जोड़ देना है और ऑन ऑफ के किसी भी जो ये स्विच है आपका इसके किसी भी एक टर्मिनल पर लगा देना है। उसके बाद जो आपके स्विच में एक टर्मिनल बचता है उस पर एक पंप की जो वायर बची हुई है उसे लगा दीजिए और जो रेगुलेटर पर आपके पास एक वायर बचता है उस पर आप अपनी एयर मोटर की एक वायर लगा दीजिए। ये हो जाता है आपका कंप्लीट कनेक्शन। इस नेम फ्रेंड्स यहाँ पर नेम प्लेट को लगाकर कंप्लीट कर दिया है। मैं वायर को इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के अंदर लगाता हूँ और इसका कंप्लीट टेस्टिंग कर लेते हैं। I hope you guys video आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा बांटने के लिए अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिले आपको सबसे पहले। धन्यवाद।